नमस्कार बच्चो स्वागत आपका आपके आपनी यूट्यूब चैनल राजबेग क्लास्टिपर तो हम करें क्लास्ट नंत मैं सनुश्यार्टी अक्सराइज 8.1 क्यूस्चन नंबर 11 8.1 अक्सराइज का लास्ट क्यूस्चन है 9.2 अक्सराइज क्लास्ट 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 नंबर 11 10A की value हमेशा 1 से कम होती है 10A क्या होता है perpendicular upon base यह क्या है तो अपना 5, 12 and 13 रहा रिप्रेट है 5, 12 and 13 यहापर 10 यह क्या हो गए 12 upon 5 यह तो 1 से बढ़ा है so it is false F-E-L-S-D false क्योंकि it may be less than 1 may be more than 1 less than 1 भी हो सकता है और more than 1 भी हो सकता है डिपेंड करता है base और परपेंडिकूल कैसे है अगर base बड़ा हो गया तो less than 1 हो गया अगर base छोटा हो गया परपेंडिकूलर से तो more than 1 भी हो गया दुद्रा है sec A equal to 12 by 5 for some value of angle A for some value of angle A sec A 12 by 5 यह 12 और यह 5 यह 12 और यह 5 शहीं होता है post पर पर बिल्कुल सही है नहीं तू अब यह बात है आपर कोसे यह होती है तो कोसे के आने कभी भी 1 से बड़ा नहीं हो सकता and sec A कभी भी 1 से छोटा नहीं हो सकता always 1 से बड़ा ही होगा सकता है तो आप यह 1 से बड़ा ही है 2 से यह उपर है क्योंकि sign A वह कोसे always less than 1 third question कोसे is the abbreviation used for the cosecant of angle A कोसे cosecant of angle A cosecant के लिए तो कोसे के लिए तो कोसे के लिए करते है false and false तो यह false होगा वह से हम करते हैं cos A के लिए abbreviation used cos A उसके लिए हम वह से लिए तो कोसे लिए तो कोसे लिए तो है quarter is the protect of quote and A यह भी बिल्कुल false quote कोटे जो है वह quote A का product नहीं है sin theta is equal to 4 by 3 for some angle theta किसी अंगल theta के लिए मालुए अंगल theta है तो यह भी false होग आपको समझ में आया हूँ अगर मेरे वीडियो आपको समझ में आरें चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या सब्सक्राइब कीजिए मेरे साथ रहें और हंडर्ड आउट ओफ हंडर्ड कर टार्गेट बर्करा रखें थैंक्यू बच्चों हेव नाइस टेक इंज्वाइवर मैंस